नमस्कार and welcome to curiously education. मैं हूं Prashant Mavani. दोस्तों, आज का हमारा विषय बहुत ही इंटरेस्टिंग है। अरब सागर में आने वाले जो cyclones हैं उनके बारे में भविष्यवाणी करना जो है वो उतना ज़्यादा डिफिकल्ट क्यों होता है, आईएमडी के लिए ये इतना ज़्यादा चैलेंजिंग क्यों हो जाता है, आज हम इस विषय की, इस प्रश्न की टेक्निकल डिटेल्स को समझने वाले हैं। It's going to be easy for you, इसमें कोई घबराने की बात नहीं है। आगे बढ़े उससे पहले मैं बहुत ही क्विकली आपको एक स्केच बनाकर दिखा देता हूं कि let's say this is the southern part of our India, ये श्रीलंका है और ये वाला जो पानी आपको नज़र आता है यहाँ पर, this is Bay of Bengal, Bengal की खाड़ी है ये, और यहाँ पर है let's say Gujarat और महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटका, केरला। तो ये वाला जो पानी है this is Arabian Sea. इतनी कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी जो है वो हर किसी की होनी चाहिए, तभी आपको ये कॉन्सेप्ट जो है वो समझ में आएगा। ओके, इंडियन मेट्रियोलॉजिकल डिपार्टमेंट के प्रेडिक्शंस को अगर आप देखेंगे, फोरकास्ट को देखेंगे, तो cyclones को लेकर जो आईएमडी कहता है कि साइक्लोन की डायरेक्शन ये होगी, साइक्लोन की इंटेंसिटी ये होगी, ये लार्जली एक्यूरेट रही है, राइट, लार्जली एक्यूरेट रही है। कुछ ही ऐसे cyclones होते हैं जिसमें आईएमडी को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है और ख़ास करके जो अरब सागर के जो cyclones होते हैं ये आईएमडी को लिटरली थका देते हैं। अब आईएमडी का जो फोरकास्ट अभी तक का है उस डेटा को अगर आप समझेंगे, उसका एनालिसिस करेंगे और समझेंगे, then you will find कि बे ऑफ बंगाल के जो cyclones हैं इनका फोरकास्ट काफ़ी हद तक एक्यूरेट रहता है आईएमडी का कंपेयर टू Arabian Sea. मतलब यह है कि बे ऑफ बंगाल के जो cyclones हैं उनका प्रेडिक्शन जब भी किया जाता है बाय आईएमडी तो वो प्रेडिक्शन बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होता है, लेकिन Arabian Sea में होने वाले cyclones का प्रेडिक्शन जब आईएमडी करता है तो उतना ज़्यादा प्रिसीजन जो है वो नहीं मिलता है। तो क्या आईएमडी का यहाँ पर फॉल्ट है? क्या आईएमडी के पास उतना अच्छा ह्यूमन रिसोर्स नहीं है? क्या आईएमडी के पास उतने अच्छे गैजेट्स नहीं हैं? It's nothing like that दोस्तों। प्रॉब्लम यह है कि Arabian Sea जो है उसकी कुछ चीज़ें ही ऐसी हैं कि इनमें पैदा होने वाले जो cyclones हैं उनको प्रेडिक्ट करना बहुत डिफिकल्ट होता है, और क्यों होता है वही उसी प्रश्न का जवाब जो है वो आज हम ढूंढने वाले हैं। इंडियन ओशियन की बात करें तो इंडियन ओशियन के जो cyclones हैं ये हिस्टोरिकली स्पीकिंग ज़्यादा हमें बे ऑफ बंगाल में ही देखने को मिले हैं, राइट। इंडियन ओशियन का जो दूसरा एक सब पार्ट है that is Arabian Sea, तो वहाँ पर उतने ज़्यादा cyclones जो हैं वो नेचुरली ही पैदा नहीं होते थे।
लेकिन अब साइंटिस्ट जो हैं वो ये कह रहे हैं कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से Arabian Sea जो है इसका पानी अब और ज़्यादा हीट होने लगा है, वार्म होने लगा है, थॉ होने लगा है और इसकी वजह से यहाँ पर cyclones जो हैं वो पैदा होना स्टार्ट हो चुके हैं। फॉर एग्जांपल अभी ये जो बिपरजॉय जो गुजरात को अभी दो दिन पहले ही हिट किया इस बिपरजॉय ने, कल भी गुजरात में बहुत ज़्यादा बारिश थी और कच्छ की हालत जो है वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हुई है और परसों भी ऐसी ही सिचुएशन थी। तो नाइन्थ जून 2023 की बात है जब आईएमडी ने ये प्रेडिक्ट किया था, फोरकास्ट किया था कि ये बिपरजॉय जो है ये गोवा से कुछ 700 किलोमीटर्स दूर हैं। और बिपरजॉय के बारे में आईएमडी ने ये भी बताया था कि it's going to it's going to move away from Gujarat, ये गुजरात से दूर चला जाएगा और ना तो ये कच्छ गुजरात के दूसरे पार्ट्स या तो पाकिस्तान को हिट करेगा, राइट। ये समंदर में ही डिसिपेट हो जाएगा, यानी कि समंदर में ही ये चक्रवात जो है वो ख़त्म हो जाएगा, उसकी स्ट्रेंथ जो है वो ख़त्म हो जाएगी, तो किसी भी लैंड एरिया को हिट नहीं करेगा, ऐसा आईएमडी का फोरकास्ट था ऑन नाइन्थ जून। लेकिन इलेवेंथ जून दो दिन के बाद, और साइक्लोन जब हिट हुआ बिपरजॉय उसके चार दिन पहले आईएमडी ने ये कहा कि ये स्टॉर्म जो है वो इंडिया को हिट करेगा, ये स्टॉर्म जो है वो गुजरात को हिट करने वाला है। तो ऐसा क्यों हुआ, इसको समझने के लिए हम Arabian Sea से बे ऑफ बंगाल की तरफ जाते हैं। mocha नाम का एक साइक्लोन जो है उसने Bay of Bengal means Bay of Bengal में ये पैदा हुआ और नाइन्थ मई 2023, एक महीने पहले की बात है, जब आईएमडी ने ये बताया कि ये mocha जो है ये साउथ अंडमान सी के आसपास हैं। और आईएमडी का फोरकास्ट ये भी था कि ये mocha जो है ये रिकर्व करेगा, रिकर्व यानी कि इसकी डायरेक्शन जो है वो बहुत ही शार्पली चेंज होगी और फिर ये बांग्लादेश और म्यांमार की तरफ आगे बढ़ेगा। और हुआ ऐसा ही। mocha जो है इसकी ट्रैजेक्टरी यानी कि इसका जो इसका जो पाथ है वो जैसे आईएमडी ने बताया था वैसा ही हुआ। फोर्टीन्थ मई को ये जो mocha है उसने बांग्लादेश का कॉक्स बाजार और म्यांमार का जो सित्वे है तो वहाँ पर इसने लैंडफॉल किया। आईएमडी का फोरकास्ट जब भी बे ऑफ बंगाल के साथ जुड़ा हुआ होता है तब बहुत ज़्यादा एक्यूरेट होता है। फॉर एग्जांपल 2021 में एक मेजर स्टॉर्म आया था साइक्लोन यास, तो इसके बारे में जो आईएमडी ने बताया था वो प्रिसाइसली वही हुआ। साइक्लोन मेंदाउस जो दिसंबर 2022 में आया था उसके बारे में भी सेम थिंग रही, और जो साइक्लोन गुलाब है सितंबर 2021 वाला उसमें भी आईएमडी ने जो कहा था वैसी ही चीज़ जो है वो हमें देखने को मिली थी। अब again let's switch to Arabian Sea. Cyclone Tauktae, इसके बारे में शायद आपको उतना याद ना हो, लेकिन ये गुजरात को इसने हिट किया था तो we know it very well क्योंकि आई बिलोंग फ्रॉम गुजरात, तो मुझे पता है कि ताउकते जो हैं उसने काफ़ी ज़्यादा बर्बादी जो है वो की थी। बहुत सारे जो पेड़ थे, खास करके जो जो आम के पेड़ थे, बहुत सारे ऐसे आम के बागानों को इस साइक्लोन ताउक्ते ने हमेशा हमेशा के लिए बर्बाद कर दिया। तो इसकी डायरेक्शन जो है, जो आईएमडी ने की थी, ऐसी नहीं रही। फिर जब ये लैंडफॉल हुआ उसके दो दिन पहले आईएमडी बता पाया कि ये जो है वो गुजरात को हिट करने वाला है, right. So this is happening when it comes to Indian Ocean. अब एक्सपर्ट्स जो हैं वो ये कह रहे हैं कि बे ऑफ बंगाल के जो cyclones होते हैं, क्योंकि वो ज़्यादा क्वांटिटी में आए हैं हिस्टोरिकली स्पीकिंग, तो इनको समझना जो है वो थोड़ा ईजी हो जाता है for IMD and people working with IMD compare to Arabian Sea के cyclones. Arabian Sea के cyclones जो हैं वो हिस्टोरिकली कम रहे हैं और उसके पीछे जो मेन रीज़न है वो ये है कि Arabian Sea का जो टेम्परेचर है, ये सरफेस टेम्परेचर, ये बे ऑफ बंगाल के टेम्परेचर से कम रहता है। कंपैरिजन अगर आप करें Arabian Sea के सरफेस टेम्परेचर की और बे ऑफ बंगाल के सरफेस टेम्परेचर की, तो Arabian Sea का पानी जो है वो ज़्यादा ठंडा है compare to Bay of Bengal का पानी, राइट। ये चीज़ मैं स्पेसिफिकली इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर सरफेस टेम्परेचर की बात हो रही है और यहाँ पर कंपैरिजन में Arabian Sea का पानी जो है वो ठंडा है compare to BOB, right. ये चीज़ आपको समझनी चाहिए। Arabian Sea के cyclones जो हैं वो नियरली 48% जो cyclones, मीन्स जितने cyclones पैदा होते हैं उसमें से 48% cyclones जो हैं वो ज़मीन तक पहुंचते ही नहीं हैं, वो उतने ज़्यादा तेज़ नहीं होते, वहाँ पर ही वो थोड़ा ट्रैवल करके वो ख़त्म हो जाते हैं। बे ऑफ बंगाल के cyclones जो हैं तो जितने पैदा हुए उनमें से 13% cyclones ही ऐसे हैं जो ज़मीन तक नहीं पहुंचे, बाकी के सारे के सारे जो हैं वो ज़मीन तक पहुंच ही जाते हैं। अब इसमें जो मेन रीज़न है that is the heat factor. एक चीज़ है जिसको कहते हैं स्टीयरिंग विंड्स। अब नाम से ही पता चल गया स्टीयरिंग विंड्स यानी कि एक ऐसे विंड जो डायरेक्शन देती है। तो जो अपर लेवल की एटमॉस्फेयर की जो जो ये विंड होती है, ये विंड साइक्लोन की डायरेक्शन को और किस प्रकार से वो रिकर्व करेगा, किस डायरेक्शन में शार्पली टर्न करके जाएगा, ये सारी चीज़ें जो है वो स्टीयरिंग व्हील्स विंड से पता चलती है, not steering wheel, steering wind से पता चलती है। और दूसरी चीज़ जो है ओशियन लेयर जो है उसकी जो हीट होती है वो एक साइक्लोन की कितनी ताकत होगी, कितने समय तक ये साइक्लोन चलेगा, ये सारी चीज़ें जो है वो पानी के जो लेयर होते हैं उनकी हीट से हमें पता चलता है। अब एम रविचंद्रन साहब हैं जो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के सेक्रेटरी हैं, I am sure you'd be aware about this thing, नहीं पता है तो let me tell you, Indian meteorological department जो है उसकी पेरेंट बॉडी अगर कोई है तो that is ministry of earth sciences, right, parent organisation. ये मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के तहत आईएमडी काम करती है।
तो एम रविचंद्रन साहब जो हैं उनका कहना यह है कि heat within the ocean layers are better captured in our models, the wind component is not always fully captured in our models. जो ओशन लेयर है दोस्तों, उसकी जो हीट होती है उसको कैप्चर करना कंपैरेटिवली ईजी रहता है, लेकिन जो विंड होती है उसके कंपोनेंट्स को कैप्चर करना उतना ज़्यादा ईजी नहीं रहता है। दिस इज़ वन रीज़न कि Arabian Sea के cyclones का प्रेडिक्शन करना जो है वो थोड़ा डिफिकल्ट रहता है। दूसरी चीज़, Arabian Sea जो है उसका एक यूनिक फैक्टर भी है। इसका जो वार्म वाटर का लेयर है compare to Bay of Bengal, again ये कंपैरिजन है बे ऑफ बंगाल के साथ कि Arabian Sea का जो वार्म वाटर का जो एक पूरा जो एक लेयर है ये बे ऑफ बंगाल के लेयर से ज़्यादा डीपर है। ये कम फोर्टी, फोर्टी मीटर जितना ज़्यादा डीपर है इसके वार्म वाटर का लेयर। तो इसकी वजह से भी इसका प्रेडिक्शन करना जो है वो ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। तो एक तो है विंड, विंड की वजह से आपको विंड के बारे में उतनी ज़्यादा चीज़ें पता नहीं रहती हैं because it is very unpredictable. और दूसरी चीज़, बे ऑफ बंगाल का जो वार्म वाटर का लेयर है वो छोटा लेयर है कंपेयर टू इंडियन ओशन का लेयर जो 40 मीटर ज़्यादा बड़ा है। तो ये लेयर्स जो हैं ये ज़्यादा होने की वजह से या फिर लेयर्स जो है वो ज़्यादा डीप होने की वजह से उनको उतना ज़्यादा अच्छी तरीके से स्टडी नहीं किया जा सकता, ये बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग हो जाता है। So this are the two predominant reasons जिसकी वजह से Arabian Sea के cyclones को प्रेडिक्ट करना जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। एक रॉक्सी मैथ्यू कॉल है, Indian Institute of Tropical Meteorology जो पुणे बेस्ड है, वो कहती है many times these subsurface values aren't captured in the prediction models and that's why the strength and speed of cyclones aren't accurately captured in advance. कई बार ऐसा होता है कि ये जो सब सरफेस वैल्यूज हैं खास करके Arabian Sea की, तो इनको स्टडी करना, इनको कैप्चर करना जो है वो काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। And this is the reason कि एक साइक्लोन की स्ट्रेंथ और उसकी स्पीड को कैलकुलेट करना जो है वो बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है और इसकी वजह से इसका एक प्रेडिक्शन जो है वो करना बहुत ही चैलेंजिंग हो जाता है। तो आई होप दोस्तों आज की हमारी इस डिस्कशन से आपको पता चल गया होगा कि अरब सागर के चक्रवातों की भविष्यवाणी करना जो है वो मुश्किल क्यों है। अब आप अपने दोस्तों के साथ ये बात जो है वो डिस्कस कर सकते हैं। नाउ यू कैन एक्सप्लेन कि ये ताउकते हैं या फिर बिपरजॉय जो हैं तो इसके, इसके बारे में प्रेडिक्शन करना जो है वो डिफिकल्ट क्यों है and things like that, you know. So that's everything from my side. Thank you very much for watching this video. Thank you very much for your love and support. और वीडियो पसंद आया हो तो please do share it with other people as well. इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। And I will see you soon with some more interesting topics. Till then, enjoy your studies. God bless you all. जय हिंद।